बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, welcome to Iffat food and vlog. जी तो कैसे हैं आप सब? उम्मीद है खैरियत से होंगे। तो आज मैं आपके लिए बहुत ही Yummy Strawberry Milkshake की रेसिपी लेके आई हूँ। स्ट्रॉबेरीज़ विटामिन सी से भरपूर होती है और विटामिन सी हमारी स्किन के लिए और बालों के लिए बहुत ही ज़रूरी है। तो चलिए Strawberry milkshake बनाते हैं फिर। जी तो सबसे पहले हमें चाहिए स्ट्रॉबेरीज़। स्ट्रॉबेरीज़ हमने बीस अदद ली हैं और इन्हें हम काट के जूसर जग में डालेंगे और यहाँ हम इसे काट लेते हैं और इसके पत्ते उतार लेते हैं। और जो बीस अदद हमने स्ट्रॉबेरीज़ ली हैं ये हमने दो ग्लास दूध के हिसाब से ली हैं। तो इसी तरह से हमने स्ट्रॉबेरीज़ के सब पत्तों को उतार देना है। स्ट्रॉबेरीज़ मैंने पहले से वॉश की हुई हैं और अब हम इसे इसी तरह से बस पत्ते उतारते जाएंगे और अपने जग में डालते जाएंगे। जी तो यहाँ पर हमने सभी स्ट्रॉबेरीज़ को कट करके डाल दिया है और अब हम इसमें चीनी शामिल करेंगे और चीनी हमने फोर टेबल स्पून शामिल की है। दो दो गिलास दूध के हिसाब से हमने फोर टेबल स्पून शामिल किए हैं। और अब हमने इसमें दूध शामिल कर दिया है। दो गिलास हमने दूध शामिल कर देना है और अब हम इसे मशीन पर रखकर इसका ढक्कन बंद करके मशीन को चला लेते हैं और ये स्टार्ट हो जाए भाई, हो गया स्टार्ट। लीजिए तो हम यहाँ पर इसे थोड़ा सा शेक करेंगे और दो से तीन मिनट शेक करने के बाद हम इसे इसके ढक्कन को हटाएंगे और इसमें शामिल करेंगे आइस क्यूब्स। आइस क्यूब्स मैं थोड़ी सी कम ही इस्तेमाल कर रही हूँ क्योंकि बच्चों ने पीना है, इसलिए मैं थोड़ी कम ही इस्तेमाल कर रही हूँ। आप चाहें तो ज़्यादा इस्तेमाल कर सकते हैं। और अब हम मशीन को फिर से चला लेंगे और अगर आप चाहें तो चीनी ज़्यादा डालना चाहें तो ज़्यादा भी डाल सकते हैं, अगर आपको मीठा ज़्यादा पसंद है तो। और अगर चाहें तो इसमें खजूरों का इस्तेमाल भी कर सकते हैं शक्कर की जगह पर। तो जी हमारा मिल्क शेक बनकर तैयार हो चुका है। यमी यमी सा ठंडा सा milkshake, strawberry milkshake बनकर तैयार हो चुका है। और अब हम इसे ग्लास में निकाल रहे हैं और अब हम अपने ग्लास को थोड़ा सा डेकोरेट करेंगे। एक छोटी सी प्यारी सी Strawberry लेंगे, उसे कट करेंगे और ग्लास के एक कोने पर लगा देंगे और बहुत ही ज़बरदस्त हमारा Strawberry milkshake बनकर तैयार हो चुका है। तो जी वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक ज़रूर कीजिएगा। चैनल पर नए चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करके जाइएगा और बेल नोटिफिकेशन को भी दबाइएगा ताकि मेरी लेटेस्ट वीडियोस की अपडेट आपको इजीली मिल सके। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए मुझे इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।